हे गुद मॉनिंग आप्रिवन आज का जो ब्लॉग है वो है मेरी भांजियों के लिए क्योंकि आजी के दिन याने दो दिसमबर आज हम फर्स टाइम मामा भी बन गए हैं तो उसी खुशी में शामील होने के लिए हम निकल चुके हैं बिलासपूर के लिए बिलासपूर चतिस भांजियों से मिलवाऊंगी तो मेरे साथ सथ बने रही है यहां आप देखी सकते हैं कि मेरे हस्बेंड और मेरा बेटा बहुत ही कुश है क्योंकि वह इसको अपनी नई बेहनों से मिलने का जो मौका मिल रहा है तो बहुत ज़ादा एक्साइटेड है उनसे मिलने के लिए फाइनली हम पहुंच चुके हैं बेलासपूर के हॉस्पिटल जहां मेरी नंद और मेरी ट्विन्स भांजिया एडमेट हैं हॉस्पिटल में तो उन्हें देखकर में वीडियो शूट करना यह भूल दी तो आपको अनली क्लिप से ही काम चलाना पड़ेगा बठा में प्रिंस भांजियों का वेलकम कैसे किया यह मैं पिशाच शेयर करने जारे हूं तो मेरे सब बनी रही है फाइनली मेरी प्रिंस भांजिया आचुके हैं अपने घर तो देखिए हमने उनका कैसे वेलकम किया बाइनली मेरी किया जाचुके हैं आपके हैं वेलकम किया जाचुके हमने प्रिंस भांट किया ऑचुके हैं और दिता हैं वेलकम किया है कर दो झाल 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 बेबीस के घर आने पर हर एक बंदा बहुत ज़्यादा खुश था और हम तो डबल खुश थे क्योंकि हम पहली बार मामा मामी जो बने थे मेरी दोनो बहंजिया इतनी ज़्यादा क्यूट है ना मैं बता नहीं सकती और यह जो छोटी वाली है जो गोरी गोरी से दिख रही है वो इतनी ज़्यादा नौटी ना रात रद पर मुझे जगाया होस्पिटल में से इस ना मेरी दोनो नौटी के लिए मामा मामी के तरफ से चोटा सा गिव्ट था आपको मेरी दोनों ट्विंज भांजिया कैसी लगी मुझे कमेंट सक्षिन में जाके जरूर बता है और मेरा चोटा सा ब्लॉग आपको कैसा लगा यह भी जरूर बता है मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाइ खाल चोटा सक्षिन में जरूर थाल चला है दो थाल आपको कैसा जरूर बता हैं यह भी धष़ से खाला आपको कैसा लगीं एकर अंपको के लगा झार कर लोगा से लगा हमें जरूर आपको